ये तो आपको भी पता होगा कि सरहत के इस बार भी और उस बार भी रहते इंसानी हैं ये मैंने कोशिश करी थी कि जिन लोगों के मैं जानता तक नहीं हो उनको ऐसी रैंडमली कॉल करें और ये जाने तो सही कि ये सरहतें कितनी नफरत पैदा करती हैं हमें मैंने दोनों जगे हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों जगे कॉल किया अरुट कोई सर्मेश सर्मेश बोलरा हुं आर चुन राजपूर जी मैं विजय बोल रहा हूं सर्मेश जर्व दो ऐसी तेक्र रॉंग नम्हें नम्हें जाए टूसे सेग्षित करेक्षाग गोम्रत काटा वर गृत इस घुल नम्हें या धिस्तृट था थे ऑपगना सर आप मेरा बक्त खराब मत करो यहाँ पर मेरे को पाकिस्तान बॉर्डर पर तीन फैमिली दिखाई दे रही है सर आप कमाल कर रहे हो पाकिस्तान से मेरे को लोग दिख रहे हैं सर तो आड़ा ना किया मैंनो ना तो दस हो अपना गुर्चरण जी एही गल मैं सब दसना चांदा है कि है तो इंसानिया क्यों मार रहे हो गुर्चरण जी मैंने आपसे बात करने से पहले पाकिस्तान में फोन किया था और यकीन जानिये इस इंसान को मैं जानता तक नहीं था ये कौन है इनसे में मेरे बात हुए थी कुछ इस तरह की सुनिये तरह क्या कहाता है इन्होंने मेजर अब्दुल्ला वालेकुम असलाम याखूब अन्वर बॉर्डर से बोल रहा हूँ सर ओर दीजे मुझे हिंदूस्तान की तरफ से अभी तीन फैमिलिस दिखाई दी कौन बोल रहा है मेजर अब्दुल्ला वक्त खराब ना करें मैं बॉर्डर से याकूब अन्वर बोल रहा हूँ हिंदुस्तान की तरफ से अभी मुझे तीन फैमिलिस दिखाई दी जिसमें तीन खौतीन दो बच्चे और दो बड़े लोग थे आपके आउडर रहो तो गौली मार दो आपने घलत नमर मिलाया है मैं मेजर अब्दुल्ला नहीं बुर रहा हूँ यूसप घलत नमर मिल दिख रहे हिंदुस्तान की तरफ से तीन फैमिलिस मिल रहे हैं वो गौली मार रहा हूँ सुनो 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 क्या दिमा स्क्राव हो हूँ । Spike तुमारा क्यों इस तरह में गोली मार रहे हूं किसी को हैं कुछ خوف लाह का दिल में धीलमे यह नहीं सुर्व हिंदुस्तानी है गोली मार नहीं होंके मुझे मुझे एए एहमत इंसान, तुझे वो हिंदुस्तानी दिख रहे हैं, इंसान नहीं दिख रहे हैं, खदूश जड़ा एक बाद सोच लो पहले, है तो वो भी इंसान मैं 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 बॉस से पूछ के और इनके इनको अब बाद से क्या पूछना है या, तुमने इस तरह से पताफ प्यादा कला रखे हैं मैं आपका नाम जान सकता हूँ आप, आप कौन बोल रहे हैं मैं जब भी बता पाँगा जब आप मुझे अपना नाम बताएंगा मैं रजा अब बाद बोल रहा हूँ रजा अब बाद साब, एक साब और हैं जिन से मैं आपकी बात कराना चाहता हूँ मैं माजरत चाहूंगा आपसे, मैंने इस तरह काल किया अब मैं आप दोनों से मापी चाहूंगा और ये बताना चाहरा हूँ आपको कि मैं बार्डर से नहीं बोल रहां मैं ये खुद भी जानना चाहता था और दुनिया को ये दिखाना चाहता था कि आखिर कितनी नफरत करते हैं दोनों मुल्क के लोग एक दूसरे से आप दोनों की बात सुनके ये अंदाजा हो गया कि जंग दोनों तरफ से कोई नहीं चाहता फिर भी क्यों ऐसा हो रहा है कि हर तरफ गोली बारी आप दोनों का मैं ऐसान मंद हूँ और मुझे अंदाजा हो गया कि खुद्रती तोर पे आपके मुझे वो निकला जो एक इनसान के मुझे निकलना चाहिए बही नवे बात इतनी सी है कि एक तो वैसे ही जिन्दगी इतने मुख्तसर सी हो गई है और उसमें ही इस तरह से दो मुलकों के बाशिंदे आपस में इस तरह से नफ्रा लगा लगए लगए तो एक बात सूचने वाली यह है कि अल्ला को मुझे पूरी उम्मीद है और आप दोनों का मैं शुक्रियादा करना चाहता हूँ और तहे दिल से ये चाहता हूँ कि एक दूसरे को मारने से बेतर है कि एक दूसरे को बचाओ और सोचुön, समझो जी गुर्चरन जी गोलियां चल गई जितनी चल नहीं थे इस बात का सुबूत आप दोनों ने दे दिया कि गोली बारी आपने से कोई भी नहीं चाता और मुझे ये उमीद है इन्शालला कि आने वाले वक्त में सुकून से बैट कर जो तरीका होता है उस पे बात करी जाए और इनसानों को कम से कम मारना बंद किया जाए I'm sorry मैं आप दोनों से माफी चाहूंगा कि मैंने इस तरह बिना बताए आपको फोन किया लेकिन ये बहुत बेहतर चीज हो गई कि सब को ये अंदाजा हो गया कि दोनों तरफ की आबादी चाहती क्या है खोश रहें इस पार रहें या उस पार रहें चुक्विया अरे रुक जारे बंदे अरे थम जारे बंदे कि खुदरत हस पड़ेगी हो अरे रुक जारे बंदे अरे थम जारे बंदे कि खुदरत हस पड़ेगी हो